आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सैमसंग एम इकतीस या सैमसंग m31s मोबाइल में किसी भी ऐप का डबल ऐप कैसे बनाया जाता है। हम अपने सैमसंग m31 या सैमसंग m31s मोबाइल में किसी भी ऐप का क्लोन ऐप कैसे बना सकते हैं, उसे डबल कैसे कर सकते हैं, तो चलिए जानते हैं इस वीडियो के बारे में। तो सैमसंग m31s मोबाइल में किसी भी ऐप का डबल ऐप बनाने के लिए आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में आना है और सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एडवांस फीचर का, तो आपको एडवांस फीचर पर क्लिक करना है। और एडवांस फीचर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ड्यूल मैसेंजर मिलेगा, तो आपको ड्यूल मैसेंजर पर क्लिक करना है। ड्यूल मैसेंजर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल में जितने भी ऐप का डबल ऐप बन सकता है, यहाँ पर आपको सभी ऐप शो होगा। तो फिलहाल मेरे मोबाइल में व्हाट्सअप और फेसबुक का डबल ऐप बन सकता है, तो यहाँ से हम अपने फेसबुक और व्हाट्सअप को डबल अपने मोबाइल में चला सकते हैं। तो उसके लिए आपको इसे क्लिक करके ऑन कर देना है और यहाँ से इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। और फेसबुक को यहाँ से अपने क्लिक पहले हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ से हम आते हैं तो यहाँ पर देखिए मेरा डबल व्हाट्सअप बन चुका है और हम फेसबुक को भी यहाँ पर डबल कर लेते हैं, तो इस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं, तो हमारा फेसबुक भी डबल यहाँ पर हो चुका है। तो यहाँ पर मेरे फेसबुक और व्हाट्सअप का क्लोन ऐप बन चुका है। तो इस तरह से आप अपने सैमसंग m31 या सैमसंग m31s मोबाइल में किसी भी ऐप का dual app बना सकते हैं, उसका क्लोन बना सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।